हेलो एवरीवन, दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग PAPER-6 Explanation Question के बारे में बात करेंगे। दोस्तों PAPER-6 के एग्जाम में टोटल 32 मार्क्स का क्वेश्चन Explanation सेगमेंट से पूछा जाता है। आउट ऑफ 100 32 मार्क्स का सवाल आता है, बहुत बड़ी बात है। इसी 32 मार्क्स वाले पोर्शन में अच्छे अच्छे स्टूडेंट्स पिछड़ जाते हैं, इसीलिए आप लोग थोड़ा बढ़िया से यहाँ पे मेहनत कीजिएगा। और हाँ, अगर आप हर एक चैप्टर का स्टोरी बढ़िया से कवर कर लेते हो फिर किसी भी प्रकार का कोई इशू नहीं होगा। यहाँ पे बस थोड़ा बहुत, आ, आपको एक्स्ट्रा कंटेंट का इस्तेमाल करना होगा और फिर आप आसानी से हर एक क्वेश्चन का आंसर देते चले जाओगे। चलिए सबसे पहले मैं आपको Explanation Question का पैटर्न बतला देता हूं। दोस्तों PAPER-6 के अंदर पहला और दूसरा ये दोनों सवाल Explanation सेगमेंट से रहेंगे। पहला सवाल कुछ इस प्रकार से रहेगा, explain with reference to the context any two of the following. Total चार सवाल दिए रहेंगे, देख लीजिए ए बी, इसी प्रकार से सी एंड डी। चार सवाल पूछा जाएगा। इन चार में से आपको केवल और केवल दो का जवाब देना होगा और वो दोनों आठ आठ मार्क्स करके रहेंगे, यानी 16 मार्क्स का सवाल रहेगा पहला Explanation का क्वेश्चन। और ये जो चार सवाल रहेंगे ए बी सी डी करके, ये चारों का चारों पोयम सेक्शन से रहेंगे, अदर चैप्टर से नहीं रहेंगे। ये चीज क्लियर सुन लो। अब आ जाओ PAPER-6 के दूसरे क्वेश्चन की ओर। PAPER-6 के अंदर दूसरा सवाल भी Explanation का आएगा। यहाँ पे सवाल का पैटर्न कुछ इस प्रकार से रहेगा, ए रहेगा और फिर ए में और करके अल्टरनेटिव ऑप्शन रहेगा। इसी प्रकार से बी रहेगा और बी में अल्टरनेटिव ऑप्शन रहेगा और करके। तो चार सवाल तो यहाँ पे भी हो गया और यहाँ पे भी आपको इन चार में से किन्हीं दो का जवाब देना होगा और दोनों आठ आठ मार्क्स करके रहेंगे, यानी 16 मार्क्स का दूसरा सवाल भी होगा। लेकिन ये जो दूसरा Explanation का सवाल रहेगा ये रहेगा play Pygmalion and novel Where Angels Fear to Tread से। तो ये चीज़ थोड़ा क्लियर सुन लीजिए। पहला सवाल के अंदर जो चार Explanation का सवाल आएगा वो चारों का चारों पोएम सेक्शन से रहेगा और दूसरा सवाल के अंदर जो Explanation का सवाल आएगा ये रहेगा play Pygmalion and novel Where Angels Fear to Tread से। और इसमें भी ज़्यादातर ये सिनेरियो रहा है कि पहला जो सवाल है ये आपका पिग्मेलियन से होता है और बी नंबर का जो सवाल होता है ये Where Angels Fear to Tread से होता है। फिर भी आप अलर्ट रहना, दूसरा सवाल भी प्ले से आ सकता है और पहला सवाल भी आपका पिग्मेलियन से आ सकता है। बाद में कि पहले सवाल के अंदर जो भी सवाल आएंगे वो पोएम सेगमेंट से ही रहेंगे। और हाँ, यहाँ पे मैं तैयारी किस प्रकार से करना है, तो सबसे पहले मैं आपको पिग्मेलियन और Where Angels Fear to Tread के बारे में बता दूं। अगर आप सभी students Pygmalion and Where Angels Fear to Tread का बढ़िया से समरी केवल पढ़े हो फिर सवाल नहीं छूटेगा। जैसे आप लाइन पढ़ोगे आपको कुछ ना कुछ कीवर्ड्स जरूर मिल जाएगा, जैसे कि, अ, फ्लावर हो गया, कोकनी गर्ल हो गया, कैरेक्टर का नाम हो गया। अगर ये वर्ड सब अगर आपको देखने को मिल जाए तो फिर आप समझ जाना कि ये Pygmalion से है। फिर इसी प्रकार से ढेरों keywords Where Angels Fear to Tread के अंदर भी है, और ये मैं करा चुका हूँ। एक ही कंटेंट को बार-बार वीडियो के रूप में मैं नहीं लाना चाहता, इसीलिए आप सभी स्टूडेंट्स उस वीडियो को देखिएगा। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं 4 से 5 एक्सप्लेनेशन वाले वीडियो का लिंक दे दूंगा, आप उसको देख लीजिएगा वन बाय, कहीं से कोई इशू नहीं होगा। एक्सप्लेनेशन सेगमेंट आपका बहुत अच्छे तरीके से कवर हो जाएगा। हाँ, एक चीज़ और बता दूं, पहला नंबर सवाल के अंदर जो आएगा पोएम्स एक्सप्लेनेशन का सवाल, इसके लिए आपको पोएम का टेक्स्ट पढ़ना ही होगा। मैं आपको लाइंस दे दूं, फिक्स नहीं है कि वहां से मैच करेगा ही करेगा, इसलिए पोएम टेक्स्ट का पीडीएफ आप लोग बढ़िया से जरूर कर लीजिएगा। मैं आपको शेयर किया हूँगा। ये है PAPER-6 का पोएम टेक्स्ट का पीडीएफ। इसमें क्या होगा, अ, जितने भी पोएम है उन सभी पोएम का ओरिजिनल लाइन मैं इस पीडीएफ के अंदर शामिल किया हूं। आप केवल और केवल इंपॉर्टेंट पोएम का लाइन अभी से लेकर के पेपर तक पढ़ना, रटना नहीं है, केवल पढ़ना है। आप बार-बार पढ़ोगे तो उससे क्या होगा, जब एग्जाम में सवाल आएगा फिर आप फाइंड आउट कर लोगे कि अरे ये लाइन तो मैंने इस पोएम में पढ़ा था, और जब ये पता चल जाता है तो फिर आंसर देना तो काफ़ी आसान हो जाता है। मैं कई बार बताया हूँ कि जब पता चल जाए कि ये चैप्टर, अ, ये जो क्वेश्चन है किस चैप्टर से लिया गया है, फिर किस प्रकार से आंसर क्रिएट करना है, वो वीडियो भी मैं बनाया हूँ कई बार। तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं 4 से 5 वीडियो का लिंक दे दूंगा, आप उसको देख लीजिएगा, कहीं से कोई इशू नहीं होगा। एक्सप्लेनेशन का सेगमेंट आपका बहुत अच्छे तरीके से कवर हो जाएगा। जितना मैं बताया हूं अगर आप उतना कर लेते हो तो 25 मार्क्स प्लस ला सकते हो 32 में से, यहाँ पे कोई इशू नहीं होगा। एक चीज़ और बता दूं, English ऑनर्स का पेपर है तो हैंडराइटिंग पे लगातार मेहनत करते रहिएगा, हैंडराइटिंग से बिल्कुल नहीं चूकना है। जितना अच्छा आपका हैंडराइटिंग होगा, कंटेंट जितना अच्छा होगा, आपको मार्क्स उतने ही अधिक आएंगे। दोस्तों PAPER-6 में एक्सप्लेनेशन ऐसा सेगमेंट है जहां पे अच्छे अच्छे स्टूडेंट्स पिछड़ जाते हैं, इसलिए जो मैं बताया हूं वीडियो के माध्यम से आप उसको फॉलो करना। PAPER-6 में आप एक्सप्लेनेशन पोर्शन में काफ़ी अच्छा मार्क्स लाओगे। पैटर्न काफ़ी आसान है। पहला जो सवाल आएगा ये आपका पोएम सेगमेंट से रहेगा, टोटल 4 सवाल रहेगा, चारों अलग-अलग पोएम से रहेगा। कोई दो का आप सॉल्यूशन दे दो, 8-8 मार्क्स करके रहेंगे, और एक क्वेश्चन का आंसर 2 से 2.5 पेज के अंदर लिखना। दूसरा जो सवाल आएगा ये आपका आएगा प्ले से, एक क्वेश्चन प्ले से रहेगा और एक क्वेश्चन नॉवेल से रहेगा, दोनों में से एक एक करके आंसर देना होगा। एक चीज़ यहाँ पे थोड़ा क्लियर सुन लीजिए, ये गलती मत कीजिएगा कि जैसे ए नंबर में और करके दिया हुआ है तो आप इन्हीं दो का आंसर दे दो फिर अदर को छोड़ दो, ये गलती नहीं करना है। आप ए नंबर जो हो गया वो एक क्वेश्चन हो गया, इसका अल्टरनेटिव ऑप्शन हो गया, तो इन दोनों में से कोई एक का आंसर लिखोगे। फिर इसी प्रकार से बी नंबर का जो सवाल देख रहे हो, यहाँ पर दोनों में से कोई एक का आंसर लिखोगे। ये गलती मत करना कि एक ही का दोनों का आंसर दे देते हैं, दो तो कवर हो जाएगा। तो ऐसा मत करिएगा, फिर नंबर नहीं मिलेगा आपको। इन दोनों में से एक एक सेपरेट क्वेश्चन है ना, ए नंबर अलग है, बी नंबर अलग है, तो या तो आप ए वाले में का या तो ऊपर वाले का आंसर दो, या फिर नीचे वाले और वाले का दो, या फिर बी वाले में ऊपर वाले का दो या फिर और वाले का दो, कोई एक करके दोगे आप दोनों में से। और पहले नंबर सवाल में तो कोई इशू है ही नहीं, आप ऊपर से दो का आंसर लिख लो, नीचे से लिख लो, बीच से लिख लो, कोई इशू नहीं है, क्योंकि यहाँ पे चार सवाल ही सेपरेट है। तो आप सभी स्टूडेंट्स बढ़िया से तैयारी कीजिएगा। बाद बाकी अगर आपको ये, अ, पोएम टेक्स्ट का पीडीएफ चाहिए और वो वीडियो चाहिए तो हमें टेलीग्राम पे फॉलो कर लीजिएगा। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक दे दूंगा, अ, वहाँ पे फॉलो कर लीजिएगा, वहाँ पे मैं शेयर कर रखा हूँ, एक बार फिर से शेयर कर दूंगा। साथ ही साथ हम लोग एक Instagram आईडी भी क्रिएट किए हैं, तो आप सभी स्टूडेंट्स जा करके वहाँ पे भी फॉलो कर लीजिए। ये मेरा Instagram आईडी का, अ, नाम है। Thank you so much everyone.